नमस्कार, मैं हूं ब्रजेश और आप देख रहे हैं LIVE10NEWS। और इस वक्त मैं मौजूद हूं सिवान जिले के दरौंदा प्रखंड के धनौती गांव में। आपको बता दें कि धनौती गांव क्षेत्र संख्या 28 में आता है जिला परिषद, और तमाम जो प्रत्याशी हैं लगातार क्षेत्र में भ्रमण कर रहे हैं। आपको बता दें कि 8 दिसंबर को दरौंदा प्रखंड में मतदान होना है। चूँकि समय कम है तो प्रत्याशियों की सरगर्मियां बढ़ना लाजमी है। और मेरे साथ अभी क्षेत्र संख्या 28 के जो जिला परिषद प्रत्याशी हैं योगेन्द्र यादव मौजूद हैं, इनसे हम बात करेंगे और तमाम तरह के सवाल भी करेंगे। सबसे पहले योगेन्द्र यादव जी, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है।
जी, सभी मतदाता बंधुओं का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत और नमस्कार है।
आ, आज आप क्षेत्र में भ्रमण कर रहे हैं, चूँकि समय जो है बहुत कम है, 6 तारीख तक ही आप लोग 6 बजे तक प्रचार प्रसार या क्षेत्र में भ्रमण कर सकते हैं, उसके बाद आप लोग नहीं कर सकते हैं चूँकि 7 को तो पूरी तरह से बंद हो जाएगा। तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आज 3 दिसंबर हो गया, लगातार क्षेत्र में जनसंपर्क कर रहे हैं, किस तरह का समर्थन आपको मिल रहा
हमारे साथ सभी धर्म, सभी जात, सभी सभी समुदाय के लोगों का अपार समर्थन मिल रहा है। इस समर्थन को हम भुला नहीं सकते। 28 जिला परिषद जनता पूरी ईमानदारी के साथ योगेन्द्र यादव के साथ खड़ी है, ये देखने को मिल रहा है। सभी जात, सभी धर्म, सभी समुदाय के लोग बड़ी ईमानदारी से लगे हुए हैं यहाँ के विकास के कामों को कराने के लिए। ये जिम्मेवारी लग रहा है कि यहाँ की जनता हमें सौंपेगी, ऐसा हमें महसूस हो रहा है।
है? जैसा कि आपने अपने वक्तव्य में कहा कि विकास को कराने को लेकर, तो क्या मान के चला जाए क्षेत्र संख्या 28 में विकास हुआ है या नहीं?
विकास देखा जाए तो जिस तरह होना चाहिए नहीं हुआ है। अभी भी बहुत सी सड़कें जहां हम लोग बैठे हैं वहां देखिए, वहां सड़कों की क्या हालत है। अभी भी बहुत काम करना बाकी है। बहुत बड़ा मुद्दा यहाँ के पचासों गांव का है झोर के पानी को के निकासी के संबंध में। इस साल थोड़ा ज़्यादा बारिश होने के कारण अभी तक लोगों के खेत बहुत पानी में लगा हुआ है, पानी में डूबा हुआ है। धान काटने से लेकर हर चीज़ में बड़ी परेशानी हो रही है। झोर का पानी किस तरह निकले, ये तो बड़ा मुद्दा है। ये जिला परिषद में हम लोग उठाएंगे अगर जनता हमको मौका देती है तो। लेकिन ये मुद्दा विधानसभा के योग्य है, लेकिन नीचे से भी इसका हम लोग पुरजोर इस मुद्दा को उठाएंगे। बहुत ज्वलंत मुद्दा है, बड़ी सारी लोगों को बहुत परेशानी है इस पानी के निकास के मामला को लेकर।
आ, पानी की निकासी का मुद्दा आप उठाएंगे, और क्या मुद्दे हैं साथ में आपके?
ये सब सड़क है, नली गली है, बिजली का बिल जो है एक ज्वलंत मुद्दा ये भी है। लोगों को चार बल्ब एलईडी बल्ब जल रहा है, दस हज़ार रुपया बिजली विभाग बिल भेज दे रहा है। लोग परेशान हो जा रहे हैं, दौड़ रहे हैं, क्या माने इस तरह का व्यवस्था है।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, शिक्षा स्वास्थ्य को लेकर आपके पास कोई प्लानिंग है? अगर जनता आपको प्रतिनिधि चुनती है तो जब जनता का प्रतिनिधित्व करेंगे तो शिक्षा स्वास्थ्य को लेकर आपके पास कोई प्लानिंग वगैरह?
शिक्षा स्वास्थ्य तो बेहद अहम मुद्दा है। स्वास्थ्य के क्षेत्र में पहले से तो कुछ काम हुआ है ऐसा लग रहा है, पहले से तो कुछ ठीक ठाक चल रहा है, इसमें उसमें और भी ठीक और भी ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है।
आप जिस क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं, क्षेत्र 28 में, इसमें शिक्षा स्वास्थ्य का लगभग क्या माना जाए प्रतिशत दर बढ़ा हुआ है कि ठीक है, कम है, ज़्यादा क्या है?
नहीं, प्रतिशत दर तो थोड़ा सा नाम मात्रा के बढ़ा है, लेकिन अभी बहुत कुछ इसमें करना बाकी है, बहुत कुछ करना बाकी है,
यानी बहुत कुछ करना <laughs> बाकी है। अच्छा चलिए, हमको ये बताइए कि लगातार आप घूम रहे हैं क्षेत्र में, क्षेत्र में जनसंपर्क भी सारे प्रत्याशी धुआंधार कर रहे हैं, लेकिन आजकल एक नया एजेंडा चला हुआ है कि मुखिया जी लोग अपने पंचायत में एक एम्बुलेंस दे रहे हैं, तो क्या माना जाए जिला परिषद लोग भी छः पंचायत है, जिस क्षेत्र से आप लड़ रहे हैं उसमें छः पंचायत है, तो क्या मान के चला जाए जनता अगर आपको समर्थन देती है तो एम्बुलेंस को लेकर कोई व्यवस्था करेंगे पंचायत में?
निश्चित। ये मेरा हमसे पूछ दिए, ये मेरा हार्दिक हृदय की बात है। हमारे जीतने के बाद एक एम्बुलेंस छः पंचायत के लिए निश्चित रूप से दिया जाएगा। ये तो मैंने मेरी हृदय की बात आपने पूछ दी। हमारे संजोग से छः छः पंचायत का जो कॉन्स्टिट्यूंसी है, इसमें एम्बुलेंस की व्यवस्था नहीं है। इसमें पहला काम ये होगा कि एम्बुलेंस दिया जाएगा ताकि जिनको पटना, बनारस, जिन लोग साथी बंधुओं को, माता और बहनों को जाना हो इलाज के लिए, उन्हें कोई कष्ट ना हो। और वो जो व्यवस्था है, जो सबसे कम व्यवस्था पर एम्बुलेंस चले, उसको देखते हुए गरीब गुरबा लोगों का ज़्यादा इसमें ख्याल ये ध्यान में बात है और निश्चित रूप से पहला काम यही किया जाएगा।
जी जी, देखिए समय थोड़ा सा कम है आपके पास, हम समझते हैं, लेकिन एक सवाल लेंगे जल्दी से आपसे। आप हमको बस ये बताइए कि क्षेत्र संख्या 28 में 20 से अधिक उम्मीदवार हैं, क्या मान के चलते हैं किससे लड़ाई रहेगी आपकी?
लड़ाई हमें किसी से नहीं है, एक तरफा लड़ाई है, कहीं कोई नहीं है लड़ाई में। इस लड़ाई में अपार जन समर्थन, सारे जात धर्म, सारे बिरादरी लोगों का साथ मिल रहा है। यहाँ किसी से कोई लड़ाई नहीं है। अब देखिएगा चुनाव काउंटिंग दस तारीख को होगा, सभी सभी बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद, प्यार, नौजवानों का प्यार, समर्थन सब मिल रहा है। इस।
जी तो देखिए, ये जिला परिषद क्षेत्र संख्या 28 से जिला परिषद प्रत्याशी योगेंद्र यादव जी हैं। इनका साफ तौर पर कहना है कि इनकी लड़ाई किसी से नहीं है, लेकिन देखना काफ़ी दिलचस्प ये होगा कि 8 दिसंबर को जब मतदान होना है, 10 को मतगणना होना है, क्षेत्र संख्या 28 की जनता किसे अपना प्रतिनिधि के रूप में चुनती है। कैमरा पर्सन रितेश के साथ ब्रजेश तिवारी, दरौंदा।